Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक ही होंगे। आज जो मैं आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करने वाली वो है हमारे सफ़ेद बालों को हम काला कैसे कर सकते हैं, वो भी इंस्टेंट मैं बताने वाली कि हम इंस्टेंट बना के लगा के इसको जो है पंद्रह बीस मिनट में आप लगाने के बाद जो है आप इसको धो भी सकते हैं और इसका रिजल्ट जो है बहुत जल्दी मिलने वाला है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उस पर मैं बताऊंगी कि हम कैसे इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स ऐड करने वाले हैं। बट हाँ, इसमें कोई केमिकल नहीं, मैं आपको बताना चाहूँगी। ये इसको जो है सभी सभी इसको यूज़ कर सकते हैं, बड़े बूढ़े बच्चे सभी इसको यूज़ करते हैं, क्योंकि आजकल हमारा खान पान बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है। हमारे जो है मेंटली डिप्रेशन रहती है, काफ़ी ज़्यादा बच्चों को पढ़ाई में हार्ड वर्क होता है, तो हमारे जो होता है स्किन पे, हमारे हेयर पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। आप यकीन मानिए कि मैंने एक बार कहीं जा रही थी तो मैंने एक बार बस में देखा कि बच्चे के जो पंद्रह से सोलह साल का लड़का होगा उसके पूरे वाइट हेयर्स हो चुके थे। तो ये है कि हमारे आजकल खान पान है, डस्ट है, पॉल्यूशन है, बहुत ऐसी चीज़ सारे कारण होते हैं। कुछ हार्मोन इम्बैलेंस की वजह से भी होता है कि जो हमारे वाइट हेयर्स आने स्टार्ट हो जाते हैं। बट आज जो मैं आपको नुस्खा बताने वाली हूँ, आप लोग जैसे अपना खान पान तो अपना अच्छा रखिएगा, साथ के साथ जो है वेज खाइएगा, वेजिटेरियन है जैसे अगर आप लोग तो ज़्यादा से ज़्यादा वेजी वेजिटेबल्स खाइए आप लोग, और अपने जो है प्रोटीन्स का अच्छा ध्यान रखिएगा, और कार्बोहाइड्रेट्स अच्छा होना चाहिए, साथ के साथ पानी आपको खूब सारा पीना चाहिए, लिक्विड में कहती हूँ मैं। और आपको साथ के साथ जो है जैसे गर्मियाँ चल रही हैं तो ग्लूकोज पानी आप ज़रूर डेली में पीजिएगा, एक जब एक गिलास ज़रूर आप जो है बच्चों को भी पिलाइए और अपने आप भी पिए। और साथ के साथ जो मैं आज बताने वाली हूँ कि हम अपने सफ़ेद बालों को काला कैसे कर सकते हैं, वो तो मैं आपको नुस्खा बताने वाली हूँ। इसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं होने वाला, कोई एलर्जी नहीं होने वाली। काफ़ी लोग जैसे बालों में dye लगाते हैं तो उनकी आंखों पे भी फ़र्क पड़ता है, जैसे कि आ, कहते हैं कि हमें थोड़ा सा चक्कर आने लग जाता है क्योंकि उसमें केमिकल होता है। बट आज जो बताने वाली उसमें कोई केमिकल नहीं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से सिर्फ तीन चीज़ें चाहिए होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सोशल मीडिया पे, अपने व्हाट्सएप पे, ट्विटर पे, अपने सारे फ्रेंड्स पे। और साथ के साथ जो है सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। सब्सक्राइब का बटन नीचे रेड कलर का आपको दिख रहा होगा, यहाँ साइड में होगा रेड कलर का, आपको उसको प्रेस करना है। साथ में एक छोटा सा बेल आइकन बना हुआ है, वो भी आप प्रेस कर दीजिए। जब भी कोई मेरी लेटेस्ट वीडियो आएगी तो सबसे पहले आप इसे वॉच कर सकेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाँ, पर इसको स्किप मत कीजिएगा। काफ़ी लोग कहते हैं कि मैम आपने टाइमिंग नहीं बताया, कुछ नहीं। चलिए मैं आपको आगे जो है सारी अच्छे से डिटेल देने वाली हूँ।
देखिए, सबसे पहले हमें एक बर्तन लेना होगा और इसमें मैं डालने वाली हूँ आंवला पाउडर। आंवला पाउडर को जो है हमें एक अच्छा सा रोस्ट करना होगा। उसके बाद हम इसके अंदर सारे इंग्रेडिएंट्स जो है अलग से ऐड करेंगे। सबसे पहले आंवला पाउडर को जो है हमें रोस्ट करना होगा, क्योंकि इसके अंदर जो है बहुत ही नेचुरल कलर होता है और रोस्ट करके जो है ये और अच्छा ब्लैक कलर आ जाता है, जो हमारे नेचुरल तरीके से बालों को काला करता है। आज जो मैं आप लोगों को यूनिक तरीके से बताने वाली हूँ कि कैसे हम अपने सफ़ेद बालों को काला कर सकते हैं, वो भी इंस्टेंट परमानेंटली। आप कुछ ही मिनटों में इसको बना के लगा के धो सकते हैं अपने बालों को, वो भी झटपट फटाफट से।
और देखिए इसको जो है बिल्कुल लो फ्लेम पे जो है आंवला पाउडर को जो है हमें अच्छे से रोस्ट कर लेना है। याद रखिए कि ये बिल्कुल भी जले ना, और ये सिर्फ दो से चार मिनटों में अच्छे से रोस्ट हो जाता है। और ये हमारा रोस्ट हो चुका है। अब हमें गैस को ऑफ कर देना होगा और एक इसको ठंडा होने पे एक बाउल में इसको ट्रांसफ़र कर लूँगी मैं। और इसका कलर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा जो है डार्क ब्राउन आ चुका है। इसको जो है एक बाउल में मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है। अब मैं इसके अंदर जो जो इंग्रेडिएंट ऐड करने वाली वो भी मैं आप लोग के साथ आगे शेयर करने वाली हूँ। और ये देखिएगा कि जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाए तभी हमें इसके अंदर जो है सारे जो है पाउडर्स जो भी मैं ऐड करने वाली हूँ वो हमें इसके अंदर ऐड करना होगा। ये देखिए इसमें क्वांटिटी काफ़ी अच्छी हो गई। आप इसको जो है स्टोर करके भी रख सकते हैं काफ़ी लंबे समय तक एक किसी एक बॉटल में, जार में। और इसका कलर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा हो चुका है। अब मैं जो है इसके अंदर ऐड करने वाली,
सबसे पहले हमें जो है हमें जो इंग्रेडिएंट लेने हैं हमें उसको पहले ग्राइंड करना होगा। हम यहाँ पर लेने वाले हैं मेथी दाना। मेथी दाना जो होता है हमारे बालों की स्कैल्प को जो है अच्छे से मजबूत करता है और उस पर एंटी फंगल होता है, एंटीबैक्टीरियल होता है जो हमारे बालों को मजबूती लाता है और साथ के साथ हमारे बालों को सिल्की एंड स्मूथ भी बनाता है। काफ़ी लोगों की जो है समस्या होती है कि डाई और मेहंदी लगाने के बाद हमारे बाल जो है बहुत ज़्यादा रफ हो जाते हैं। अगर आप इस तरीके से लगाएंगे तो आपके नेचुरल तरीके से आपके बाल जो है सफ़ेद बाल जो है काले भी हो जाएंगे और आपके लंबे समय तक चलेंगे। अब मैं नेक्स्ट डालने डालने वाली हूँ कलौंजी। आप इसमें कलौंजी डालेंगे एक से दो बड़े चम्मच। आपको नहीं मालूम है कि हमारे रसोई में ही ऐसी चीज़ें होती है जो हम नेचुरल तरीके से अपने सफ़ेद बालों को काला कर सकते हैं। यहाँ पर जो है हमें एक से दो बड़े चम्मच जो है कलौंजी लेनी है। क्वांटिटी आप देख सकते हैं, दोनों की मात्रा को हमें सेम रखना होगा और इनको जो है हमें भिगोना नहीं है, हमें इनको जो है अच्छे से मिक्सी में ग्राइंड करना है क्योंकि हमें इसका एक पेस्ट ऐसा बनाना है, महीन पेस्ट बनाना है जो हमारे बालों को काला करे। अब आप देख सकते हैं मैंने इनको जो है अच्छे से पेस्ट बना लिया है और ये हमारा जो है डाई का काम करेगा। आप इसको जो है नेचुरल तरीके से अपने सफ़ेद बालों को काला करेंगे। अब आप देख सकते हैं इसका जो कलर है काफ़ी ज़्यादा ब्लैक हो चुका है और बहुत ज़्यादा अच्छा है। आप कलौंजी की मात्रा को थोड़ा आधा चम्मच और एक्स्ट्रा भी बना सकते हैं, बट आपको ये याद रखना है इसके अंदर हमें जो है एलोवेरा जेल को ज़रूर ऐड करना है जिससे कि हमारे बालों को कोई भी हार्म ना हो। इसके अंदर मैं ऐड करने वाली हूँ पहले आंवला पाउडर। आंवला पाउडर अगर आपके पास रोस्ट किया हुआ आंवला पाउडर है तो आप वो भी ले सकते हैं। यहाँ पर जो है मैं बिना रोस्ट का आंवला पाउडर ले रही हूँ। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसके अंदर हमें जो है दो से तीन चम्मच जो है आंवला पाउडर यूज़ करने के बाद जो है हमें एलोवेरा जेल यूज़ करना है। एलोवेरा जेल जो है अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा जेल है अगर आपके गार्डन में तो आप वो ले सकते हैं, बहुत अच्छा है। नहीं तो आप जो है ममाअर्थ का मेरे पास है, अगर मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं। इसके अंदर हमें जो एलोवेरा जेल ऐड करना है, इसका अच्छे से एक पेस्ट बनाना है। और याद रखिएगा आप इसके अंदर बिल्कुल भी पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है हमें। हम इसको जो है इसको इस जेल को जो है अपने बालों पे लगाने वाले हैं। ये देखिए एक से दो मिनट के लिए आप इसको ऐसे ही रहने दीजिएगा। ये थोड़ी सी आपस में मिक्स हो जाएगी, थोड़ा ये आपस में घुल जाएगी और थोड़ी सी ये फूल भी जाएगी। इस तरीके से अगर आप अपने बालों पे लगाएंगे तो नेचुरल तरीके से आपके बाल काले भी होंगे और लंबे समय तक जो है परमानेंटली भी रहेंगे।
आप देख सकते हैं ये इसका पेस्ट का कलर काफ़ी ज़्यादा ब्लैक हो चुका है। आप इसकी क्वांटिटी को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आपके बाल जो है सफ़ेद बाल जो है ज़्यादा हैं तो आप वो भी ले सकते हैं। यहाँ पर जो है मैंने सबकी मात्रा को सेम रखा है, दो दो चम्मच। और ये देख सकते हैं कितना अच्छा। देखिए अब ये जो हमारा पैक तैयार हो चुका था। अब हम इनको जो वाइट हेयर्स पे लगा के दिखाएंगे। आपको एटलीस्ट एक घंटा इसको अपने बालों पे ज़रूर रखिएगा। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसको जो है थर्टी मिनट्स ज़रूर रखिएगा और ये लंबे समय तक आपके बाल जो है काले हो जाएंगे। आगे मैं जो है हेयर वॉश करके भी दिखाऊंगी कि हमारे बाल किस तरीके से काले हुए। बिल्कुल ओरिजिनल ब्लैक लगेंगे, आपको ऐसा नहीं लगा कि आपने कोई कलर किया है या आपने कोई मार्केट में जाके जो है कोई dye लगाई है। और इस तरीके से आपको लगाना है किसी ब्रश की सहायता से। और आप इसको जो अपने बालों पे लगाइए और लंबे समय तक आप अपने बालों को काला बना के रख सकते हैं। और बहुत ही आसान रेमेडी है, इसको जो आप कुछ ही मिनटों में आप इसको बना के जो है रख सकते हैं। आप देख सकते हैं सारे बाल जो है काले हो चुके हैं।
देखा आपने, इसे बनाने का तरीका बहुत आसान था, बहुत इजी था। इसे बना के लगाना जो है बहुत और भी ज़्यादा इजी है, क्योंकि इसको बनाने के बाद जो है 10 से 12 मिनट के लिए आप इसको थोड़ा सा रेस्ट दीजिए कि जो सारे मिक्सचर जो है आपस में मिक्स हो जाए और उसको लगा लीजिए आप, जैसे भी ब्रश की सहायता से किसी ग्लव्स पहन लीजिए हाथ में, उसकी सहायता से लगा लीजिए, क्योंकि आपको जो है कोई भी एलर्जी नहीं होने वाली है। बस हाँ, ये इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अगर आपके हाथों में कोई कलर लग जाता है तो वो छूटता नहीं है, इस वजह से, क्योंकि हम उसी हाथ से जो है भोजन भी करते हैं, इसी वजह से मैं कह रही हूँ। और इसको लगाने का तरीका तो आपको पता ही है, जैसे आप नॉर्मली और मेहंदी लगाते हैं, dye लगाते हैं, इस तरीके से लगाना है। और इस चलिए फ्रेंड, इस वीडियो को मैं एंड करना चाहूँगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Bye bye, take care.